आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे दोस्तों lord basavanna की। basavanna की बात करें तो अभी हाल ही में आपको पता ही है कि इनकी जयंती भी मनाई गई थी। basavanna की बात करें दोस्तों तो इन्होंने एक नए धर्म को जन्म दे दिया। जब शूद्रों का बहुत ही ज्यादा एक्सप्लॉयटेशन किया जा रहा था, औरतों को राइट्स नहीं थे, पढ़ने की आजादी नहीं थी, तब इन्होंने एक अलग ही धर्म को जन्म दे दिया, एक ऐसी फिलॉसफी बना दी जिसने सबको ताकत दे दी। दोस्तों एक महान आत्मा, मैसेंजर ऑफ गॉड, जिन्होंने यह बता दिया कि मंदिर जाने की जरूरत क्या है, तुम्हारी आत्मा ही मंदिर है। तो आज हम lord basavanna की बात करेंगे दोस्तों। basavanna की बात करें तो आपने Lingayat कम्युनिटी का नाम सुना होगा, ठीक है। Lingayat कम्युनिटी के फाउंडर बोले जाते हैं, हालांकि कुछ स्कॉलर्स इसे थोड़ा डिफर करते हैं, उसका भी हम डिस्कशन करेंगे। एक्चुअली Lingayat जो है वो आजकल पॉलिटिक्स के लिए बहुत यूज हो, यूज हो रहा है। आपको पता ही है कि Lingayat कम्युनिटी जो है कर्नाटका में 224 सीटें हैं, 100 सीटों पर उनका डायरेक्ट इन्फ्लुएंस है, समझ रहे हैं, बहुत बड़ा वोट बैंक है वो पॉलिटिशियंस के लिए, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं Lingayat कम्युनिटी की तो वो, वो ये डिमांड करते हैं कि हमको हिंदू, हिंदुइज्म से अलग कर दिया जाए, ठीक है। और ये कर्नाटक ने बात मान भी ली है ना, Lingayat को एक बिल्कुल अलग धर्म बना दिया गया। और Lingayat के फाउंडर बोले जाते हैं lord basavanna. जब लोगों ने lord basavanna को फॉलो करना शुरू किया तब Lingayat का जन्म हुआ, ठीक है। हम थोड़ा उस पर भी डिस्कस करेंगे, ठीक है, हालांकि वो टॉपिक का पार्ट नहीं है बट फिर भी हम थोड़ा सा देखेंगे उसको भी। basavanna की बात करें दोस्तों तो उस समय किंग बिजाल थे, ठीक है। ये किंग बिजाल के रूल में बहुत फले फूले, चीफ मिनिस्टर थे, और उसके बाद इन्होंने डेमोक्रेसी की स्थापना कर दी। बिल्कुल आपको बता दूं कि इन्होंने एक छोटी सी सभा बनाई थी जो अपने में ही पार्लियामेंट थी, पैरेलल गवर्नमेंट चला रहे थे, लोग इनको फॉलो कर रहे थे। भक्ति मूवमेंट का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है basavanna. तो आज हम इनकी बायोग्राफी को देखेंगे। इन्होंने वचन जो है, वचन को कंपोज किया, जो इनके लिटरेरी वर्क्स हैं दोस्तों। वचन की बात करें तो वर्ड्स टू गॉड है, वर्ड्स ऑफ गॉड नहीं है, भगवान के शब्द नहीं है, भगवान के लिए शब्द हैं, ठीक है। जो पोएम्स हैं, जो इन्होंने प्रवचन दिए, वो वचन में कंपाइल किया गया है, समझ रहे हैं। तो हम सारी चीजें देखेंगे दोस्तों, और उसके बाद जो लेटर पोएट्स आए इनके वर्क को और आगे बढ़ाया। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सिड अंडरस्कोर रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह आप लेक्चर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। दोस्तों गौरव सर ने कमाल की किताब लिखी है फेलियर टू ट्रायम्फ, आप इसको StudyIQ की वेबसाइट से प्री बुक कर सकते हैं। StudyIQ का ऐप आ गया है, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी।
दोस्तों अगर basavanna की बात करें तो इनका जन्म 1105 ईस्वी में हुआ था, ठीक है ना। कर्नाटक में ये जन्मे थे, बागेवाड़ी टाउन में। इनके पिताजी का नाम था मद्रासा और इनकी माताजी का नाम था मंडलम्बिके। अब आपको बता दूं, ये ब्राह्मण फैमिली में इनका जन्म हुआ था, ठीक है, एक ब्राह्मण फैमिली में जन्मे थे। देखिए दोस्तों, एक चीज और आपको बता देना चाहता हूं, ये जो लेक्चर्स होते हैं, ठीक है, फिलॉसफी तो हमारे पास है, लेकिन इनकी बायोग्राफी पे मतभेद होते रहेंगे, अलग-अलग स्कॉलर्स आएंगे, वो इनकी बायोग्राफी बताएंगे। तो आप ये चीज याद रखिएगा थोड़ा सा, मैं अपने सारे लेक्चर्स में क्लियर कर देता हूं, ठीक है, कि स्टोरीज जो हैं उसको स्टोरीज की तरह ही ले, ये माइथोलॉजिकल स्टोरीज हैं, ठीक है, इनके जीवन की बात नहीं कर रहे, इनके चमत्कारों की बात कर रहे हैं। तो जो मैं बताऊंगा दोस्तों याद रखिएगा, वो फैक्ट्स कॉन्फ्लिक्टिंग हो सकते हैं, अलग-अलग स्कॉलर्स ने अपने हिसाब से बताया है। मैंने जो वेबसाइट, अ, यहां पे देखी है, मैंने जिन प्रोफेसर्स को सुना, ठीक है, उन पे, उनके बेस पे मैं ये लेक्चर ला रहा हूं, ये वर्ड मेरे नहीं है, ठीक है, मैंने जो सोर्सेस फॉलो किए हैं। तो अगर हम बात करते हैं basavanna की दोस्तों, तो इनका ब्राह्मण परिवार में जन्म हुआ। अब आपको पता ही है कि उस समय क्या था, उस समय था हमारा वर्ण सिस्टम। देखिए दोस्तों, आप एक चीज समझिए, आज मैं आपको समझा ही देता हूं। देखिए, हमारा जो दर्शन शास्त्र है, सिक्स स्कूल्स ऑफ थॉट है हमारे यहां, ठीक है, सिक्स फिलोसोफिकल, फिलोसॉफिकल स्कूल्स हैं, छह दर्शन शास्त्र है जो कि मैंने कवर किए हैं, ठीक है। हमारा जो स्कूल ऑफ थॉट है और जो वेस्टर्न फिलोसफी है वो बिल्कुल अलग है, ये आपको पता ही है। वेस्टर्न फिलोसफी और हमारे स्कूल ऑफ थॉट मतलब है सेम, लेकिन वेस्टर्न्स क्या कहते हैं कि हमारी फिलोसफी जो है, हमारा दर्शन जो है तार्किक नहीं है, बल्कि बिल्कुल बेबुनियाद है। समझ रहे हैं, हमारे ऊपर ये आरोप लगता है ना, हमारा जो आध्यात्म है दोस्तों, मतलब हमारे यहाँ जो दर्शन शास्त्र है वो हजारों दो हजार सालों से पहले, जब धर्म की भी स्थापना नहीं हुई थी तब से हमारा दर्शन शास्त्र चला आ रहा है। लेकिन वेस्टर्न्स क्या कहते हैं, उनका भी दो तीन सौ साल वो फिलोसफी की स्थापना ही उनकी दो सौ तीन सौ साल पहले हुई है, ठीक है। तो वो कहते हैं, बल्कि समझाते वो भी यही चीज है, लेकिन वो कहते हैं कि हमारे यहां रैशनलिज्म नहीं है, प्रूफ नहीं है, ठीक है। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। देखिए, अगर हम बात करें हिंदुइज्म की, ठीक है, तो हमारे यहां सोर्स ऑफ नॉलेज कौन सी है, हमारे यहां ज्ञान का आधार क्या है, हमको ज्ञान चाहिए ना। देखिए, हमेशा समझना और जानना, इस पे बात आ जाती है। हमको क्या करना है, हमको पूरे यूनिवर्स को जानना है, और वो फिलोसफी समझाती है, अपने आप को फिलोसफी समझाती है, साइंस समझाती है। समझ रहे हैं, समझना और जानना। अभी आप ये लेक्चर सुन रहे हैं तो आप क्या है, आप समझ ही रहे हैं ना, आप जान रहे हैं, इसी पे कुल मिला के बात आ जाती है। तो हम कैसे समझते और जानते हैं, हम कैसे समझते? देखिए, जब ये प्रश्न उठा तो बहुत सारे ऋषि मुनि थे, ठीक है। तो अब हमारे यहां प्रॉब्लम यह थी कि हम कौन सी चीज को केंद्र में रखें जिससे हम अपने आप को जान सकें और हम पूरे यूनिवर्स को जान सकें। एक रेफरेंस पॉइंट होना चाहिए, अल्बर्ट आइंस्टीन ने भी फ्रेम ऑफ रेफरेंस लिया था, ठीक है, आइंस्टीन ने भी, इधर न्यूटन ने भी फ्रेम ऑफ रेफरेंस बताया था, तो एक रेफरेंस पॉइंट होना चाहिए। तो हमारे यहाँ जो रेफरेंस पॉइंट है, हमारे यहाँ जो सेंटर है, जो केंद्र है, आध्यात्म को लिया गया है। समझ रहे हैं, ये आत्मा और अध्ययन का मिलन है, ठीक है। हमारे केंद्र में आत्मा है, हमारी फिलॉसफी जो है वो आत्मा पे बेस्ड है, ठीक है, अपने आप को जानने पे बेस्ड। अब अपने आप को कैसे जानेंगे? आपको ज्ञान होना चाहिए, और ज्ञान का सोर्स क्या है हमारे यहाँ? ज्ञान का सोर्स है वेद, समझ रहे हैं। लेकिन वेद में, वेद हमारे यहाँ ज्ञान का आधार है, लेकिन हुआ क्या कि जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ा दोस्तों, वेद जो है, वेद का नेचर बदल गया, ठीक है। प्रॉब्लम यह हुई कि वेद को होना था ज्ञान, ज्ञान कांडी, मतलब वेद को ज्ञान को समझाना था, ज्ञान की तरफ ले जाना था, लेकिन जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ा वैसे वैसे कर्मकांडी हो गए हम लोग। ए, हमारी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वेदों की क्या गलती, वो तो भाई उसमें तो मंत्र लिखे हुए हैं, है ना, उसमें जो नेचर है, ठीक है, जैसे सूरज को अग्नि देवता, जल देवता, ये सारे इंद्र, सारे भगवानों के नाम हैं, लेकिन वो नेचर के इंटरप्रिटेशंस हैं। मैं आपको पूरा बैकग्राउंड कवर कर रहा हूं दोस्तों इस लेक्चर से पहले, आपको सब पता चल जाएगा, मतलब जब हम basavanna की बायोग्राफी पे आएंगे। तो यहां पे हुआ क्या कि हम लोग हो गए, मतलब इधर समझ, हम लोग को ज्ञान की तरफ जाना था, लेकिन हम लोग चले गए कर्म की तरफ, कर्म कांडी हो गए। इसमें भी कोई बुराई नहीं है, लेकिन मूल आधार हमारा ज्ञान होना चाहिए ना। तो उसके बाद दोस्तों वेदों को समझाने की प्रक्रिया शुरू हुई। फिर वहां से दोस्तों बहुत सारी चीजें आई, ठीक है। वहां से फिर अरण्या का जन्म हुआ, ब्राह्मण का जन्म हुआ। ब्राह्मण भ्र सबसे शब्द से बना है, उसका मतलब ही होता है बढ़ाना, ठीक है। और याद रखिए ज्ञान की बात हो रही है तो ज्ञान को बढ़ाना, ब्राह्मण भ्र सबसे शब्द से, भ्र मतलब बढ़ाना, ज्ञान को बढ़ाओ। इसीलिए बोलते हैं कि ज्ञान जितना आप बताएंगे वो कम नहीं होगा, वो और ज्यादा होगा। ज्ञान बताने से जितना आप ज्ञानी बनेंगे, जितना आप लोगों को अपनी नॉलेज देंगे, वो और ज्यादा फैलेगा, और ज्यादा आप इंटेलेक्चुअल होते जाएंगे। फिर आते हैं उपनिषद। अब उपनिषद जो है, ठीक है, उपनिषद जो है ये सबसे इंपॉर्टेंट हो गए बाद में। इन्होंने एक तरीके से समझा दिया, ठीक है, कि ज्ञान को, असली ज्ञान को हम कैसे पा सकते हैं, हम अपने आप को कैसे स्टडी कर सकते हैं, समझ रहे हैं। तो उपनिषद ने समझा दिया। उपनिषद बेसिकली ये सवाल जवाब है। अगर आप उपनिषद पढ़ेंगे तो वो सिर्फ और सिर्फ सवाल जवाब है, ठीक है। मूल कारण क्या है, हम कैसे अपने आप को समझे। और उपनिषद यही बोलता है कि आप बुद्धि से भी अपने आप को नहीं समझ सकते, आप अहंकार से भी अपने आप को नहीं समझ सकते, आप इंद्रियों से भी अपने आप को नहीं समझ सकते, क्योंकि ये सब चेंज होता रहता है। तो एक ही, एक चीज को केंद्र में रखो, अपनी आत्मा। तो आत्मा से आप समझ जाओगे, आपको मोक्ष की प्राप्ति हो जाएगी। और यही हमारे धर्म को सबसे अलग करता है। नॉन एब्राहमिक रिलीजन में, ठीक है, हिंदुइज्म आता है और ये हमको एब्राहमिक रिलीजन से अलग करता है। क्यों? क्योंकि वहां पे हेवन और हेल का कंसेप्ट है, हमारे यहां ऐसा कुछ नहीं है, हमारे यहां मोक्ष का कंसेप्ट है, ठीक है।
तो ये चीज आप समझिए। अब प्रॉब्लम क्या हो गई? प्रॉब्लम ये हो गई कि जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ने लगा वैसे वैसे कास्ट का डिवीजन हो गया। भाई ओरिजिनल फिलोसफी तो ये थी कि ज्ञान सबको मिलना चाहिए, लेकिन लेटर वैदिक पीरियड आते आते ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र इसमें बन गए, इसमें बट गए। अब basavanna में जब basavanna ने जब जन्म लिया तो ये डिवीजन बहुत ही ज्यादा प्रेवलेंट था। इनका परिवार एक ब्राह्मण फैमिली से बिलोंग करता था। kannada जो है ना दोस्तों, Kannada is the language of religion, याद रखिएगा। kannada जो है ना वो रिलीजन की लैंग्वेज है, ये बहुत बड़ी बात है। तो अगर हम बात करते हैं basavanna की, तो इनका जन्म इस समय हुआ था, ठीक है। अब इनकी जो फैमिली थी, इनकी जो फैमिली थी वो कर्मकांडी थी, ठीक है, वो रिचुअल्स को फॉलो करती थी, वो परंपराओं को फॉलो करती थी, क्योंकि उस समय जो पुजारी होते थे उनके पास पूरी ताकत थी, ठीक है। पांच दस परसेंट, नब्बे परसेंट को, अब इसमें सब गलत तो नहीं थे, लेकिन प्रॉब्लम यह था कि जो सबसे निचले तबके के थे, जो शूद्र थे, उनका भयानक तरीके से एक्सप्लॉयटेशन किया जाता था। basavanna इसके खिलाफ खड़े हो गए। बचपन से उन्होंने सवाल उठाने शुरू कर दिए, है ना। ये तो अपनी उपनयन सेरेमनी छोड़ के भाग गए थे। इन्होंने अपने ऐसी स्टोरी है दोस्तों, याद रखिएगा, ऐसी स्टोरी है, ऐसी बात, ऐसी कहानी है इनके बारे में कि जब इनकी आठ साल की उम्र में उपनयन सेरेमनी हो रही थी तो इन्होंने जनेऊ को तोड़ दिया। इन्होंने कहा कि इससे भगवान थोड़ी ना मिलते हैं, ये तो रिचुअल्स है, और ये भाग गए फिर, और उन्हीं उस गुरु के पास गए जिस गुरु ने इनका नाम रखा था, है ना। क्योंकि जब ऐसी कहानी है कि जब ये पैदा हुए थे तो हिल डुल नहीं रहे थे, तो एक गुरु गुजर रहे थे, जब उन्होंने इनको अपनी गोद में लिया, मंत्र पढ़े, सर पे हाथ फेरा, तो ये हंसने लगे, ठीक है। तो उन्हीं गुरु के पास चले गए दीक्षा लेने, शिक्षा ग्रहण करने, समझ रहे हैं। ऐसा बोला जाता है कि ऐसी भी कहानी है कि basavanna अपनी बहन से बहुत ज्यादा क्लोज थे, और ये कहना कहीं कहीं आपको यह भी लिखा मिलेगा कि basavanna जो है, इनकी बहन जो थी वो इनकी पहली गुरु थी, लेकिन चार साल में basavanna की, जब चार साल के थे basavanna तो इनकी बहन की शादी हो गई। बहुत ज्यादा दुख हुआ basavanna को, ऐसा कैसे हो सकता है। फिर आठ साल में जब इनकी उपनयन सेरेमनी हुई तो इन्होंने सब कुछ तोड़ दिया और ये चले गए। उसके बाद उस समय कालाचुरी डायनेस्टी थी, ठीक है। अब ये जो एम्पायर्स है मैंने कवर किए हैं दोस्तों, ठीक है, आप देख लीजिएगा StudyIQ के ऐप पे मैंने इंडियन एम्पायर्स कवर किए हैं, नॉर्दर्न और साउदर्न, ठीक है, तो सारे एम्पायर्स मैंने कवर किए हैं। तो अब हम ये देखते हैं कि उस समय क्या था कि उस समय कालाचुरी डायनेस्टी थी, राजा बिजाल जो थे वो रूलर थे, ठीक है। अब उनके बारे में बोला जाता है कि राजा बिजाल जो थे वो थे तो अच्छे रूलर, लेकिन भाई जाहिर सी बात है कोई भी राजा होगा ना उसको धर्म की आवश्यकता पड़ेगी। राजा की बात प्रजा कब मानेगी? जब वो ये बताएगा जो मैं बोल रहा हूं वो सही है, और इसके लिए पुजारियों की जरूरत होती थी। तो राजा को ब्राह्मणों की जरूरत थी।
अब हुआ क्या कि जैसे जैसे basavanna आगे बढ़ने लगे वैसे वैसे basavanna की ख्याति जो है वो basavanna बहुत ज्यादा प्रसिद्ध होने लगे। समझ रहे हैं, बहुत ही ज्यादा इनका जो तेज है, ये इतने ज्ञानी हो गए थे 24 साल की उम्र में दोस्तों, 24 साल तक इन्होंने सब कुछ पढ़ डाला था, सारे शास्त्र, वेद, उपवेद सब कुछ इन्होंने पढ़ डाला था, ऐसा कुछ भी नहीं था। इसीलिए दिव्य दृष्टि पड़ गई और इन्होंने फिर एनालाइज किया और उसके बाद फिलोसफी निकाली। आपको बताना चाहता हूं दोस्तों कि जो बासव पुराण है, ठीक है, जो बायोग्राफिकल टेक्स्ट हमको मिलता है बासव पुराण से मिलता है। थर्टींथ सेंचुरी में ये एपिक पोयम है, सेक्रेड टेक्स्ट, टेक्स्ट है ये Lingayat कम्युनिटी का। चलिए मुझे बताइए किसने लिखा था ये, कमेंट बॉक्स में बताइए, ठीक है। थर्टींथ सेंचुरी में ये किसने लिखा था? And this is the sacred text of Lingayat community, Basava Purana. तो बासव पुराण के चैप्टर 1 में सीधा सीधा यही लिखा है, बासव और उनके पिताजी के बीच बहस हो रही है, बहुत सारी बहस हो रही है। बासव के पिताजी बोलते हैं, बासव के पिताजी बोलते हैं कि हमको रिचुअल्स जो है, हमको परंपरा जो है वो फॉलो करनी पड़ेगी, यही है पाथ, यही है रास्ता भगवान को पाने का। बासव इसको काउंटर करते हैं, नहीं गलत है। हालाँकि बासव ये बताते हैं कि श्रुति और स्मृति वैलिड सोर्स ऑफ नॉलेज है, ठीक है, बट ऐसा नहीं है कि अगर हमको सेरेमनी ही परफॉर्म करनी पड़ेगी तभी हमको भगवान मिलेंगे, नहीं, ऐसा नहीं है। हमको अपना राइटियस कंडक्ट रखना पड़ेगा, हमको इस रिचुअल्स के पाथ से अलग हटना पड़ेगा, ठीक है। इष्टलिंग, इष्टलिंग दोस्तों बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। जो फॉलोअर्स हैं, ठीक है, Lingayat के, वो इष्टलिंग को पू-, पूजते हैं, ठीक है। ये जो लिंग है, this is the source of energy, और पूरे यूनिवर्स को यही हम लोग जो है वो फैलिक लिंग को मानते हैं, ठीक है, लेकिन वहां पे इष्टलिंग, लेकिन Lingayat इष्टलिंग को मानती है। और ये पर्सनल लिंग ऑफ शिवा, शिवा है, भगवान शिव है, ठीक है, क्योंकि शैवायत कम्युनिटी से आते हैं, ठीक है। भगवान शिव को basavanna ने कभी नहीं नकारा, ये आप बिल्कुल ध्यान में रखिए। basavanna की सबसे बड़ी बात थी कि ये भगवान और लोगों को साथ में लेके चलते थे, और इन्होंने बिल्कुल प्रैक्टिकल वे बताए कि कैसे पूजा करनी है, कैसे भगवान को। इन्होंने सीधा सीधा बोल दिया मंदिर जाने की कोई जरूरत नहीं, Lingayat कम्युनिटी मंदिरों को नहीं मानती, है ना। basavanna बोलते हैं कि खुद में ही आप मंदिर है, आपकी आत्मा मंदिर है, आप अपनी आत्मा को समझिए, आप अपने आप को समझिए, आप अपने आप भगवान शिव को, मंदिर को, सब कुछ समझ जाएँगे। ज्ञान की तरफ जाइए, और ये ज्ञान हर कोई अटेन कर सकता है, समझ रहे हैं। तो ये चीज है। अब उसके बाद दोस्तों, हाँ, और इन्होंने ये भी बोला था कि instead of making a temple be a temple, ये बहुत बड़ी बात बोल दी है ना। तो ये चीज है। अब फिर हम ये देखते हैं कि basavanna जो है वो कुडल संगमा में बड़े हुए, ये यहाँ चले गए, अपना घर छोड़ के चले गए थे ये। उसके बाद इनके परिवार ने इनको बहुत, इनको कोशिश बहुत की कि इनको कहीं किसी तरीके से घर वापस लेके आया जाए। इनकी बहन जिनसे बहुत ज्यादा प्यार करते थे वो भी गई, लेकिन ये वापस नहीं गए। इन्होंने पूरी शिक्षा ग्रहण की दोस्तों अपने गुरुजी से, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों इन्होंने जब सब कुछ समझ लिया फिर इन्होंने अपनी टीचिंग्स को पढ़ा, टीचिंग्स को फैलाना शुरू किया। राजा के कोर्ट में ये अकाउंटेंट बने, ठीक है। उसके बाद इन्होंने शादी की, जो राजा का प्राइम मिनिस्टर था उसकी बेटी से शादी की, और फिर ये बन गए चीफ मिनिस्टर, ठीक है। और जब ये राजा कोर्ट, राजा के कोर्ट में उस समय राजा बिजाल थे, राजा बिजाल द्वितीय, ठीक है, उस समय जब ये राजा के कोर्ट में चीफ मिनिस्टर थे, वहां से इन्होंने टीचिंग्स को फैलाना शुरू किया, क्योंकि अब इनके पास पावर आ गई, और जहां इंसान के पास पावर आ जाती है वो अपने हिसाब से चीजों को कर सकता है, ठीक है। ताउम्र ये जो एक्सप्लॉइटेशन हो रहा था शूद्रों के साथ, बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम थी दोस्तों, वो तो आपको पता ही है, ठीक है। ताउम्र जो है ये उसको अपोज करते रहे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों जो राजा की स्टेट ट्रेजरी थी उससे ये बाकायदा सोशल रिफॉर्म चलाते थे, रिलीजियस मूवमेंट चलाते थे, और ये सबसे इंपॉर्टेंट है, इन्होंने अनुभव मंडप को फाउंड किया था। ये एक ऐसा इंस्टीट्यूशन था, ये डेमोक्रेसी थी, ये पार्लियामेंट है। अनुभव मंडप की बात करें दोस्तों, ये पब्लिक असेंबली थी। जैसे गांधी जी का, जैसे गांधी जी का साबरमती आश्रम था ना, जिसमें हर कोई वेलकम था, वैसे ही अनुभव मंडप। उस समय जब ब्राह्मण बहुत ज्यादा एक्सप्लॉइट करते थे तो अनुभव मंडप में हर किसी का स्वागत था। औरतों को पढ़ाई पढ़ने नहीं दिया जाता था। लॉर्ड बासव ने बोला कि नहीं आओ पढ़ो, तुम्हारा भी हक है। यहां पे बकायदा टेक्निक्स बताई जाती थी। इन्होंने बकायदा कमिटीज बना दी। एग्रीकल्चर की अलग कमेटी जो कि एग्रीकल्चर क्षेत्र से आएगा, कृषि क्षेत्र से आएगा, हॉर्टिकल्चर की अलग कमेटी जो कि हॉर्टिकल्चर क्षेत्र से आएगा, कारपेंटर की अलग कमेटी जो कि कारपेंट्री से आएगा। कितनी बड़ी बात उस समय, समझिए उस समय आज से 800 साल पहले जब कितनी ज्यादा कुटाई होती थी, अगर ऐसा कोई, कोई भी हो सीधा सजा मिलती थी, मारी दिया जाता था, ठीक है। बहुत मुश्किल था, लेकिन ये डरे नहीं, क्योंकि लोग इनको फॉलो करने लगे थे, इनको भगवान समझने लगे थे, ठीक है। और सबको इन्होंने इनवाइट किया, और इन्हीं के ही आ, मतलब ये जो कमिटीज होती थी इन्हीं से ही एक को प्रेसिडेंट भी बनाया जाता था, और पढ़ाना शुरू किया। अब दोस्तों ऐसा है, यही कंसेप्ट अगर आप देखें, ठीक है, अब इन्होंने तो पार्लियामेंट बना दी एक तरीके से, अनुभव मंडप एक तरीके की पार्लियामेंट ही तो थी, और यही कंसेप्ट अभी आप पार्लियामेंट में भी देखेंगे। हमारी यहां जो लोकसभा राज्यसभा उसमें भी तो पार्लियामेंट्री कमिटीज होती है ना, इसी इन्हीं क्षेत्रों के लिए तो होती है, ठीक है। ये चाहते थे कि जो लोग हैं सोशली, मॉरली और इकोनॉमिकली बढ़े। इकोनॉमिक कंडीशन उस समय बहुत ज्यादा खराब थी, ऐसा नहीं हो जिसको ज्ञान की आवश्यकता है वो आए ज्ञान ले। 1155 से लेकर 1167 तक ये कल्याणी में रहे, ठीक है। लेकिन दोस्तों हुआ क्या, मतलब आप समझे कि नहीं कि पहले तो इन्होंने बहुत अच्छे से शिक्षा ली, ठीक है, उसके बाद जब शिक्षा ग्रहण की फिर ये कुडल संगमा में फिर ये चले गए यहां पे कल्याणी में, ठीक है, यहां पे रहे ये बारह साल। और इसी दौरान दोस्तों इन्होंने अपनी बाकायदा बहुत सारे फॉलोअर्स हो गए और ये इन्होंने असेंबली बनाई, ठीक है। लेकिन ब्राह्मणों को ये रास नहीं आया। अब बहुत सारे अपर कास्ट के लोग थे जो राजा के पास चले गए और राजा को उन्होंने बताया कि ये basavanna जो हैं ये तो ऐसा कर रहे हैं, इन्होंने बाकायदा अपनी कम्युनिटी बना रही है, बना ली है, लोगों को इन्होंने बरगला लिया है, लोग इनके फॉलोअर्स हो गए हैं, इनको रोकिए। अब राजा को तो भाई आप समझ ही सकते हैं कि उसको तो दुख हुआ है ना, उसको तो वो तो इगोइस्ट है ना। अब उसने क्या बोला कि यार ये तो सही बात है, हम ऐसे तो बढ़ने दे नहीं सकते। तो बहुत सारे अटैक्स किए गए, बहुत सारे, इन्होंने इनके जो प्रवचन थे, इनकी जो टीचिंग्स थी उस पर अटैक किया गया, इनके डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन पर अटैक किया गया। और राजा की पूरी बैकिंग थी क्योंकि इनकी ख्याति बढ़ती जा रही थी, पैरेलल गवर्नमेंट चला रहे थे एक तरीके से, इधर राजा की सरकार और इधर इनकी सरकार। और मजे की बात यह है कि इनके साथ ज्यादातर लोग जुड़ते गए, एक एक हर कोई इनके साथ जुड़ता गया, ठीक है, अलग ही फिलोसफी और ये प्रैक्टिकल फिलोसफी। रिचुअल्स आपको नहीं परफॉर्म करने हैं, आप अपने हिसाब से करो, जो जीना, जीने का सही तरीका क्या है वो basavanna ने बताया, ठीक है। तो वर्क्स की बात करें दोस्तों, ये आपके सामने है, discourses of the six stages of salvation, ये अभी मैं आपको बताऊंगा, जिसको स्थल वचन ही, शत स्थल वचन ही बोला जाता है, ठीक है। अब दोस्तों वचन के फॉर्म में, ठीक है, ये जो मैंने बताया ना कि इनकी राइटिंग जो है वो वचन के फॉर्म में, जो इन्होंने बोला है, ठीक है, उसके फॉर्म में कंपाइल की गई है। जाहिर सी बात है बहुत सारे सोर्सेज जो हैं वो वक्त के साथ साथ खत्म हो गए, रहे नहीं। उसके बाद ज्ञान वचन है, काल ज्ञान वचन, फोरकास्ट ऑफ द फ्यूचर, ठीक है, घाट चक्र वचन है, मंत्र गोप्य वचन है, राजयोग वचन है, ये सारे वचन के फॉर्म में है। लेकिन दोस्तों मैं अगर इनकी फिलॉसफी समझाऊं तो याद रखिएगा कि इन्होंने जो उस समय ट्रेडिशनल फिलॉसफी थी हिंदुइज्म फिलॉसफी को, जैसा कि मैंने आपको बताया, उसको बिल्कुल नकार दिया है ना, और उन लोगों के लिए काम किया, इन्होंने शूद्रों के लिए काम किया, इन्होंने उन लोगों के लिए काम किया जो बहुत ही दबे कुचले थे और उनको उठा दिया एक तरीके से। उनको भी भगवान, उन्होंने बोला कि भक्ति करो, ये बोलते थे भक्ति करो, बिल्कुल भक्ति में डूब जाओ, और भक्ति कभी-कभी जो सिक्स स्कूल्स ऑफ नॉलेज है उससे भी ऊपर चली जाती है। और ये बहुत सारे पोइट्स ने आप बाद में कहा, आप देख सकते हैं the power of knowledge destroys ignorance. अब देखिए ये इसी में ही मैं आपको इनकी पूरी फिलॉसफी समझा देता हूं, हालांकि इट इज इम्पॉसिबल कि इनकी पूरी फिलॉसफी हम एक लेक्चर में, कम से कम सात आठ लेक्चर, सात आठ घंटे लगेंगे। So the power of knowledge destroys ignorance, मतलब ज्ञान की जो आपके पास शक्ति होती है भाई, इसीलिए ज्ञानी बनने से उस समय खाली भारत में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में रोका जाता था कि आप ज्ञानी नहीं हो सकते। अगर आप ज्ञानी बनेंगे तो आपकी जो अज्ञानता है वो खत्म हो जाएगी। आप सवाल करेंगे, सवाल करेंगे तो राजा की कुर्सी खतरे में आ जाएगी, जो चंद पावरफुल लोग हैं वो खतरे में आ जाएंगे। आज भी यही चीज है, सेम टू सेम आज भी यही चीज है। तो lord basavanna ने बोला कि भैया देखो, the power of knowledge it destroys ignorance, ज्ञानी बन जाओ, अज्ञानता से मुक्ति पाओ।
The power of light dissipates darkness, क्या बात है। The power of truth is foe of all untruth. सबसे बड़ी जो ताकत है वो सच्चाई है, और सच्चाई ही दुश्मन है झूठ का। झूठ सच्चाई से बहुत ज्यादा चिढ़ती है, लेकिन सच्चाई पे डटे रहो, समझ रहे हैं। And the Sharanas experience of God is the sole cure of worldliness, worldliness, समझ रहे हैं। शारणास मतलब, मतलब देखिए, शारणास का होता है सरेंडर। शारणास का मतलब होता है जस्ट सरेंडर, ईगोलेस हो जाओ, अपने अंदर का ईगो मार दो और भगवान शिव के सामने सरेंडर कर दो। यानी कि जिस दिन आप यूनिवर्स को सरेंडर कर देंगे, and universe is Shiva and Shiva is in you according to Lord Basava, उस दिन you will find all cure. अब ये देखिए, don't rob, don't kill, never ever lie, don't get angry, मतलब कभी भी चोरी मत करो, कभी भी किसी को मारो नहीं, कभी भी झूठ मत बोलो, कभी गुस्सा मत हो, कभी भी लोगों के लिए नकारात्मक मत सोचो। आपको बता दूं कि इनके ऊपर इतना अटैक होता था, और जब इनको जस्टिफाई करने के लिए बोला गया कोर्ट में, चीफ मिनिस्टर थे ना, जब इनको जस्टिफाई करने के लिए बोला गया, बिल्कुल शांति से सबको जवाब दिया, बिल्कुल शांति से, किसी पे भी गुस्सा नहीं किया, किसी पे भी, बिल्कुल शांत रहिए। तो कभी भी गुस्सा मत हो, कभी भी दूसरों के लिए गलत मत सोचो, कभी भी अपने आप को डिस्क्राइब मत करो, कभी भी दूसरों को टीज मत करो। यही तो है सेल्फ रिस्पेक्ट। जब ये, ये इतनी क्वालिटीज आपके अंदर आ जाएंगी, सेल्फ रिस्पेक्ट, और ऐसे ही आपको दुनिया रिस्पेक्ट करेगी। ठीक है, दुनिया में ऐसे ही लोगों की, ज्ञानियों की, जो लोग अच्छा, जिनका राइटियस कंडक्ट होता है, जो धर्म को निभाते हैं, जो जबरदस्ती दूसरों को हर्ट नहीं करते, जो दूसरों के लिए अच्छाई सोचते हैं, उन्हीं की ही रिस्पेक्ट होती है। And this philosophy goes to Lord Basava. उन्होंने 12th century में बता दी, और आज वेस्टर्न, जो वेस्टर्न philosopher है, इसी फिलोसफी के पीछे चल रहे हैं, और वो बोलते हैं कि हमारी फिलोसफी जो है वो खराब है। ठीक है ना, तो ये चीज है। उसके बाद दोस्तों 6 स्टेजेस देख लीजिए दोस्तों, ठीक है, ये मैंने आपको बताया था ना जिन वचन की बात हुई है, ठीक है, षटस्थल सिद्धांता, ठीक है, क्या बात है, मेरा नाम भी सिद्धांत है, सिद्धांत मतलब होता ही है रूल्स, ठीक है। तो इसमें क्या है कि सबसे पहले डिवोटी का फेज आता है, सीखो आप सबसे पहले, समझ रहे हैं, आप सरेंडर करो, शारण, शारणा बनो, आप सरेंडर करो। ये पहले था, आपको सरेंडर सबसे पहली कंडीशन यही है, सरेंडर करना है। उसके बाद सीखो, मास्टर बनो, this is the phase of master, समझ रहे हैं। तीसरा फेज क्या था, रिसीवर ऑफ ग्रेस। भगवान तो आप पे मेहरबान होएगा ही जब आप पहली दो फेजेस को पार करोगे, ठीक है। और उसके बाद अपने सोल को पहचानो, आत्मा को पहचानो, सरेंडर कर दो। Then fifth phase is surrender, बिल्कुल बी लाइक वाटर, पानी की तरह हो जाओ। और उसके बाद लास्ट स्टेज जो है वो लिबरेशन या फिर मुक्ति की बात करती है। तो ये सिक्स स्टेजेस ऑफ सैल्वेशन। अब जाहिर सी बात है इसके अलग अलग मेथड है। आखिरी में हम बात करते हैं ट्रिनिटी की। ये जो तीन अंक है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हर जगह आपको तीन ही देखने को मिलेगा। दिस थ्री असेंबल्स यू। तो basavanna की जो ट्रिनिटी थी, हिंदुइज्म में भी आपको ट्रिनिटी देखने को मिलेगी, लेकिन basavanna की ट्रिनिटी अलग है, ठीक है। क्रिश्चियनिटी में भी आपको ट्रिनिटी देखने को मिलेगी, लेकिन basavanna की ट्रिनिटी के हिसाब से, basavanna की ट्रिनिटी में सबसे पहले आपका गुरु, टीचर। अब देखिए मैंने आपको क्या बताया था, इसीलिए मैंने आपको शुरू में बताया था, हम ज्ञान को हमको खोजना है कैसे और क्यों, कैसे और क्यों ज्ञान को खोजना, ये टीचर समझाता है। तो according to Basavanna the first thing is teacher, then there is linga, personal symbol of Shiva, because लिंग जो है वो सारी एनर्जी को ही कंट्रोल करता है। And then there is Angamma, constantly moving and learning. समझ गए? तो ये बेसिकली फिलोसफी है अगर हम बात करें basavanna की। तो आई होप इसमें आपको क्लियरिटी मिली होगी। मुझे बहुत टाइम से रिक्वेस्ट आ रही थी सर इन पे लेक्चर करिए, तो मैंने लेक्चर बना दिया है। अब दोस्तों एक, एक चीज मैं आपको और बता देता हूं, थोड़ा सा इसका पॉलिटिकल इंफ्लुएंस मैं आपको बता देता हूं, ठीक है। देखिए जो इनके फॉलोअर्स थे उनको Lingayat बोला जाता था, लेकिन बाद में वीर शिवा वो भी इनके साथ आ गए। लेकिन वीर शिवा और Lingayat जो है वो थोड़े अलग हैं। जो बेसिक टीचिंग्स है Lingayat की वो वीर शिवा की नहीं है। जैसे वीर शिवा स्क्रिप्चर्स को मानेंगे, मंदिर को मानेंगे, और जैसा कि मैंने बताया Lingayat कम्युनिटी इन सबको नहीं मानती क्योंकि वो basavanna की टीचिंग्स को फॉलो करती है। ये चीज आप समझे? तो आई होप ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.